वेल्कम टो हेल्थ केर एट हूं हमारी एक दर्शक है शाहिदा इन्होंने लिखाया कि मैं डेली बॉटल वाला पानी ही इस्तेमाल करती हूं क्योंकि हमारे यह शुद्ध पानी नहीं मिलता तो क्या यह इस्तेमाल करना ठीक है या नहीं और कौन सा पानी शुद्ध होता है दिखिए शाहिदा जी सबसे पहले तो पानी का महत्व जान दीजे कि हमारा जो शरीर है 70% वाटर है अगर आप अपना टोटल वाडी वेट देखें तो उसका 60% जो वेट है वो पानी से बनता है और पानी हमारे शरीर के लिए बहुत महत्वपून है हमारे शरीर के जितने भी जहरीले तत्व होते हैं वो पानी के द्वारा ही बाहर निकलते हैं पसीने के थुरू, यूरिनेशन के थुरू और पानी की हमारी requirement हर ओर्गन को पानी चाहिए यहां तक कि जो हमारी bones होती है जो joints होते हैं उनमें cushion का काम भी पानी ही करता है हमारे digestion के लिए जो सबसे पहली digestion की जो शुरुवात होती है saliva वो भी saliva का production भी पानी के द्वारा ही होता है और हमारा digestion जो start होता है वो भी पानी से ही होता है पानी के बिना मचली कुछ पल जिन्दा रह सकती है और हम कुछ दिन जिन्दा रह सकते हैं 7-8 दिन से ज्यादा अगर हम पानी का इस्तेमाल नहीं करते हैं तो हमारे शरीर में टॉक्सिंस की मातरा इतनी ज्यादा बढ़ जाती है कि हमारा जीना लगभग असंभा हो जाता है अब आपकी बात आती है कि बॉटल वाला पानी इस्तेमाल करना है या नहीं दिए बॉटल वाला पानी अगर आप ले रहे हैं तो आप ये समझे कि आप पैसे देकर कैंसर खरीद रहे हैं और ये एक ऐसा विग्यापन का दोर चल रहा है जिसमें हमारे दिमाग में ये भर दिया गया है अगर मैं भी जाकर बॉटल का पानी खरीदता हूँ तो क्यों खरीदता हूँ मैं इसलिए खरीदता हूँ कि यार ये पानी शुद है और इस शुद्ध पानी से मुझे फायदा होगा अच्छा अगर आपने अशुद्ध पानी पी लिया तो आपको क्या क्या नुकसान हो सकता है लूज मोशन लग सकता है, डाइरिया हो सकता है, टाइफाइड हो सकता है लेकिन ये bottle वाला पानी जो आप लगातार अगर इसका इस्तिमाल कर रहे हैं तो आपको क्या नुकसान हो सकता है आपको cancer हो सकता है अभी आपको decide करना है कि आपको cancer लेना है या diarrhea लेना है पहली चीज तो diarrhea भी नहीं होगा अगर हम पानी का प्रॉपर तरीके से इस्तेमाल करें, अपने घर पे ही उसको कैसे साफ करना है, कैसे उससे बैक्टिरिया बाहर करने है, अगर ये हम जान लें, तो ना हमें डाइरिया होगा, और ना हमें कैंसर होगा. अच्छे, लोग कहते हैं कि बॉटल वाला जो पानी है, वो शुद्ध है, टीडियस उसका बहुत कम होता है, टीडियस का मतलब होता है, टोटल डिजॉल सॉलिड, अब टीडियस जब एकदम कम कर दिया जाता है, तो क्या होता है, जितनी भी बॉटल वाला पानी है, उसका टी TBS को 100 से कम कर दिया, जितनी भी बॉटल वाली चीज़ें है, उनका पानी अगर आप देखेंगे तो उसका TDS 100 से कम है, अब 100 से कम TDS में क्या होता है, यह जो पानी है बहुत एग्रेसिव हो जाता है, हाइपर्टोनिक वाटर में कनवर्ट हो जाता है, अब यह जो होने की संभावना बढ़ जाती है आपको हृदय रोग होने की संभावना बढ़ जाती है आपको ब्लॉकेज की संभावना बढ़ जाती है अचा बोटल वाले पानी के साथ दूसरी जो सबसे बड़ी प्राबलम आती है वो आती है पेस्टिसाइट की अब पेस्टेसाइड की कितनी मात्रा एलाउड है 0.0001 मिली ग्राम पर लीटर ये पेस्टेसाइड की मात्रा एलाउड है लेकिन CSE ने जब चेक किया तो दिली के बॉटल वाले पानी में 36.4% पेस्टेसाइड ज्यादा थे और बॉम्मे में जब इसकी चेकिंग की गई तो 7.2% पेस्टेसाइड ज्यादा थे डबलू एचो ने जब कलकत्ता के बॉटल वाले पानी की जाच की तो ये पाया कि वो नलका पानी की गुरुवत्ता जो थी वो बॉटल वाले पानी से ज्यादा बहतर थी तो आप पैसे दे कर क्या खरीद रहे हैं cancer खरीद रहे और पेस् इसको अपने शरीर में डाल दे जैसे कि मच्छर भगाने के लिए all out लगाया जाता है क्या आप all out पी सकते हैं नहीं पी सकते हैं लेकिन थोड़ी थोड़ी मात्रा में इस पानी के द्वारा आप उसका इस्तेमाल कर रहे हैं उस pesticide को अपने शरीर में डाल रहे हैं जो आपके organ को damage कर रहे हैं आपने बहुत से लोगों को देखा होगा उन्होंने कोई उनको व्याशन नहीं होता कोई नशा नहीं करते हैं वह खासतोर पर females में मैंने देखा है कि ना उन्होंने कभी सुपारी खाई है ना कभी कुछ खाया एक certain age के बाद ये डाइग्नोस हो जाता कि उनक भी तरह की fungus ना देखे क्योंकि एक बार अगर ये दिख गया तो social media पर ये popular हो जाएगा और company की बदनामी हो जाएगी और उनका business जो है वो ठप हो जाएगा नतीजा धेर सारा pesticide मिला दिया गया ताकि पानी में किसी तरह का bacteria ना है किसी तरह का कोई कीड़ा ना देखे आपक अगर आप नीमित तोर पर इस पानी का इस्तिमाल करते रहेंगे तो cancer होगा तो पहली चीज आपको क्या करनी है एक चीज और ध्यानाई मुझे mineral water जो mineral water होते हैं उसमें mineral होता ही नहीं है क्योंकि वो RO के थुरू निकाले जाते हैं और RO के थुरू निकलने के कारण सारे उसक potassium, potassium ये सब जो पानी में होता है जो TDS होता है वो 100 से नीचे ले आते हैं वो जो bottle one mineral water होता है उसका TDS 50 to 100 के बीच में रहता है यानि कि उसमें कोई mineral नहीं होता लेकिन बेचा कैसे जा रहा है mineral water और बड़े शौक से लोग उसका इस्तेमाल कर रहे हैं और सबसे बड़ी बात यह है कि यह multinational company जो इंडिया में पानी बेच रही है जिसमें इतना ज्यादा pesticide है वही पानी जब आप UK में USA में देखेंगे तो उसमें pesticide की मात्रा उतनी ही होती है जितनी allowed है लेकिन यहाँ पर यहाँ पर लोगों की सेहत की चिंता नहीं है और हम पैसे दे दे के वो चीज करते हैं रियूज करते रहते हैं और अक्सर इसको धोया भी नहीं जाता तो उसमें गंदगी भी होती है पानी भी उसका खराब है आपको बीमारियां भी दे रहा है अच्छा अब बात करते कि आरो जो लगाया है लोगों ने UV filters लगाए हुए घर में क्या वो ठीक है चलिए इस पर यही चर्चा जारी रखेंगे अगले अपीसोड में फिलाल के लिए हमारी कामना यही है कि आप स्वस्तर रहें वेस्तर रहें और हमसे मिलते रहें स्वस्तर रहना है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारे वीडियो पसंद आते हैं तो उन्हें शेयर और लाइक करना ना भूलें धन्यवाद